हेलो स्टूडेंट्स, आपके सामने ये एक क्वेश्चन है और ये जो क्वेश्चन है 2024 के जो मेंस एग्ज़ाम हुआ था क्लास टेंथ का, उसमें ये क्वेश्चन आया था। तो इस क्वेश्चन को हम इस वीडियो में सॉल्व करने वाले हैं। इस क्वेश्चन में क्या कहा है ये देखेंगे। लिखा है एक 100 मीटर चौड़ी सड़क है, तो उसके लिए पहले मैं एक 100 मीटर चौड़ी सड़क बताता बनाता हूँ। ये मैंने बना दिया 100 मीटर चौड़ी सड़क के दोनों ओर आमने सामने, मतलब एक ओर यहाँ पर और दूसरा ओर यहाँ पर समान लंबाई वाले दो खंबे लगे हुए हैं। तो समान लंबाई वाले दो खंबे में बना लेता हूँ। ये मैंने समान लंबाई वाले दोनों खंबे यहाँ पर बना लिए हैं। फिर कहा है इन दोनों खंभों के बीच, तो ये हैं दो खंबे, इनके बीच का यहाँ पर कोई पॉइंट, दोनों खंभों के बीच सड़क के एक बिंदु से, तो कोई भी एक बिंदु मैं अपनी तरफ से मान लेता हूँ, मैंने ये मान लिया एक बिंदु से। तो इस बिंदु से आप क्या करने वाले हैं ये आपको पता होना चाहिए। क्या कह रहा है, बिंदु से खंभों के शिखर के उन्नयन कोण, इसका मतलब है इस बिंदु से ये जो खंभे हैं इनके शिखर को देखा गया तभी उन्नयन कोण बनेगा। तो ये मैंने इस बिंदु से इन खंभों के शिखर को एक लाइन बना दी है और यहाँ पर मुझे अब दो उन्नयन कोण मिल रहे हैं, एक ये मिला है एक ये मिला है। तो एक कोण आपका 60 डिग्री का है, दूसरा 30 डिग्री का। ये बड़ा कोण है तो ये 60 डिग्री का हो जाएगा, ये छोटा कोण है तो ये आपका 30 डिग्री का हो जाएगा। क्वेश्चन में शुरुआत में ही कह दिया था कि इन दोनों खंभों के बीच की दूरी जो है 100 मीटर है, तो मैंने 100 मीटर भी यहाँ पर आपको बनाकर दिखा दिया। यहाँ तक आपको समझ में आ गया होगा। प्रत्येक खंभा की लंबाई तथा खंभों से सड़क के बिंदु की दूरी ज्ञात कीजिए। पहले तो इन दोनों खंभों की लंबाई ज्ञात करनी है। मैं ऐसा करता हूँ क्योंकि दोनों खंभे जो है बराबर ऊंचाई के हैं, तो दोनों की ऊंचाई एक जैसी मान लूँगा। ये एच लूँगा तो फिर इसको भी मुझे क्या लेना पड़ेगा, एच ही लेना पड़ेगा। ये समझ में आ गया होगा आपको। और ये है इन दोनों के बीच की दूरी। तो अगर मैं यहाँ से यहाँ की दूरी को x मान लूँगा तो फिर यहाँ से यहाँ तक की दूरी को मुझे मानना पड़ेगा 100 माइनस एक्स। ये हमेशा आप ध्यान में रखें। ये समझ में आ गया होगा कि क्या किया हमने। मैं फिर से एक बार फटाफट बता दूं, आपके पास एक रोड है, रोड के दोनों किनारे पे दो खंभे लगे हुए हैं बराबर ऊंचाई के, बना लिया। फिर आपसे कहा है कि इस रोड के बीच में किसी बिंदु से इन दोनों जो खंभे हैं ये इनके शिखर हैं, इनके शिखर का उन्नयन कोण, मतलब इन इस बिंदु से इन शिखर को क्या किया गया, ज्वाइन किया गया, और उससे क्या मिला, यहाँ पर दो उन्नयन कोण मिले। तो कहा है एक कोण 60 का है, दूसरा 30 का है।
अब अगर यहाँ से यहाँ के बीच की दूरी 100 है और इतने को ही सिर्फ मैं x मान लूँ तो फिर इतने हिस्से को मुझे मानना पड़ेगा 100 माइनस एक्स, क्योंकि 100 में से जब ये घटाओगे तभी ये आएगा। और दोनों खंभों की जो ऊंचाई है उसको मैंने क्या मान लिया, h मान लिया। यहाँ तक समझ में आ गया होगा आपको। अब इसे हमें क्या करना है, सॉल्व करना है। तो सॉल्व करने का तरीका क्या है, पहले मैं एक ट्रायंगल, एक त्रिभुज ले लेता हूँ, ये वाला त्रिभुज ले लेता हूँ। इसमें कोण 60 डिग्री है, लंब h है और आधार x है। तो 60 डिग्री है तो फिर कौन सा कोण लूँगा ये आपको पता है, टेन लूँगा। तो ये टेन 60 डिग्री का फॉर्मूला होता है P बट्टे बी, P मतलब परपेंडिकुलर, बे बी मतलब बेस, मतलब लंब बट्टे आधार। तो इस त्रिभुज में लंब कौन है, h है, और आधार क्या है आपके पास, x है। टेन सिक्सटी का मान होता है रूट थ्री और मैं इसके नीचे वन लगा लेता हूँ, और यह यहाँ पर हमारे पास क्या है, h over x है। अब इसको अगर मैं इससे गुणा करूँ तो ये मेरे पास आ जाएगा रूट थ्री एक्स, इसको अगर इससे गुणा करूँ तो ये मेरे पास एच आ जाएगा। तो इस तरीके से मुझे ये पहला समीकरण प्राप्त होता है। अब मैं क्या करता हूँ, मुझे एक दूसरा त्रिभुज भी मिलता है, ये वाला त्रिभुज भी मिल रहा है जिसमें कोण कितने डिग्री का है, 30 डिग्री का। तो 30 डिग्री का है तो मैं लिखूंगा यहाँ पर टेन तीस डिग्री इक्वल टू क्या है ये, लंब बट्टे ये क्या है, आधार। तो फॉर्मूला होता है P बट्टे बी, P को लंब कहते हैं, बी को आधार कहते हैं। तो इस वाले त्रिभुज में लंब हो गया ये खड़ी भुजा जो कि h है, और आधार हो गया ये वाली भुजा जो ज़मीन के ऊपर है, जो कि कितना है, 100 माइनस एक्स। यहाँ तक समझ में आ गया होगा। अब टेन तीस डिग्री को हम लिख सकते हैं वन ओवर रूट थ्री, जो कि किसके बराबर होगा, एच ओवर सौ माइनस एक्स। सौ माइनस एक्स को अगर इस वन से गुणा करोगे तो आपका सौ माइनस एक्स ही आएगा। रूट थ्री को एच से गुणा करोगे तो ये रूट थ्री एच ही आएगा। इस तरीके से हमें ये दूसरा समीकरण यहाँ पर प्राप्त हो गया है। अब हमें क्या करना है, इन्हीं दोनों समीकरणों को हल करना है। कैसे करेंगे, तो ये h का मान तुम्हें पहले समीकरण में किसके बराबर दिख रहा है, रूट थ्री एक्स के। तो ये जो h दिखाई दे रहा है ना, इसको हटा दो यहाँ से। सौ माइनस एक्स इक्वल टू पहले जो रूट थ्री है वो तो रहेगा, पर ये h हटा देंगे क्योंकि इसका मान अब हमारे पास कितना है, रूट थ्री एक्स है। तो इसको हटाकर हम लिखेंगे रूट थ्री एक्स। अब आपको क्या करना है, root three multiply root three, याद रखें थ्री होता है, साथ में एक्स लगा रहेगा।
अब हल करने के लिए इस वाले x को हम यहाँ लेकर आएंगे तो ये हो जाएगा <clears throat> क्या हो जाएगा ये, ये आपके पास हो जाएगा सौ माइनस एक्स बराबर, अच्छा x को तो वहाँ लेके जा रहे हैं ना, तो ये हो जाएगा हमारे पास सौ equal to three x plus x. यहाँ तक समझ में आ गया होगा आपको। अब इसको हल करेंगे तो ये हमारे पास कितना हो जाएगा, फोर एक्स हो जाएगा। फोर को नीचे लेकर आएंगे तो हमारे पास ये हो जाएगा सौ बट्टे चार बराबर एक्स, सौ को चार से भाग कर दो, ये पच्चीस आ गया। तो हमने जो पीछे डायग्राम बनाया था उस डायग्राम में हमें x यहाँ पर प्राप्त हो गया है। अब आपको ये भी पता है कि हमें h भी निकालना है, मतलब दोनों खंभों की ऊंचाई। तो h तो हमारे पास है रूट थ्री एक्स, तो मैं इसी को दोबारा लिख लेता हूँ, h किसके बराबर है, रूट थ्री एक्स। x का मान ना यहाँ पर पुट कर दो तो ये हो जाएगा रूट थ्री मल्टीप्लाई पच्चीस बराबर h। तो इसको हम लिख सकते हैं पच्चीस रूट थ्री बराबर एच। ये समझ में आ गया होगा आपको। आप इस उत्तर को यहाँ पर भी छोड़ देंगे, कोई दिक्कत नहीं है। वैसे तो प्रश्न में जो है रूट थ्री का मान one point seven three two दे रखा है, रूट थ्री का मान one point seven three two रख के पच्चीस से गुणा कर दें, आपका आंसर आ जाएगा, मतलब जो दो खंभे हैं उनकी ऊंचाई आपको मिल जाएगी। इस तरीके से बच्चों हमने इस क्वेश्चन को यहाँ पर कंप्लीटली सॉल्व कर लिया है।